Hello everyone and welcome back to my channel. दोस्तों, दिवाली आ रही है और दिवाली पे कुछ मीठा बनाना तो बनता ही है। तो आज हम सबका फेवरेट gulab jamun बनाएंगे और वो भी मार्केट में जो रेडी मिक्स आता है सीमा पाउडर, उससे बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे बर्तन में थोड़ा सा gulab jamun ready to make mix निकाल लिया है और अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेती हूँ। और अच्छे से मसल मसल के यहाँ देखिए मेरा एक सॉफ्ट सा डो बनके बिल्कुल तैयार हो गया। अब देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा अपना ग्रीन डो तैयार कर रही हूँ। तो जो डो मैंने बनाया था उसमें थोड़ा सा मैंने ले लिया और इसमें ग्रीन फूड कलर को पानी में घोल के ऐड करके मैंने ये ग्रीन डो तैयार किया है। और आज हम नॉर्मल gulab jamun नहीं बनाएंगे, मैंने इसको नाम दिया है सरप्राइज़ gulab jamun. तो देखिए मैं ये कैसे बनाती हूँ। और इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे अपना जो ग्रीन वाला डो है उसको एक छोटा सा मटर के दाने से थोड़ा बड़ा साइज में एक बॉल का शेप दे दिया है, गोल सा एकदम बिना क्रैक्स का। और यहाँ पे मैं अपना जो अब gulab jamun का डो है उसको फैला लेती हूँ। उसमें ये थोड़ा सा पोर्शन मैं रख के, जो बॉल साइज का मैंने बनाया है रख के इसको अच्छे से बंद कर दूँगी, सील कर दूँगी। और अब हम अच्छे से इसको बिना क्रैक्स का एकदम अपना gulab jamun शेप दे के तैयार कर लेते हैं। और मैंने हाथों में ऑयल लगाया है ताकि हमारा डो हाथ में ना चिपके। तो फ्रेंड्स, इसी प्रोसेस से मैं अपने सारे gulab jamun को तैयार कर लेती हूँ। और दोस्तों, मैंने अपने gulab jamun तैयार कर लिए थे। अब यहाँ पे मैं चाशनी बनने के लिए रख देती हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी चीनी लिया है, इसको एक गहरे बर्तन में मैंने डाल दिया। और साथ में मैंने यहाँ पे एक कटोरी ही पानी ली है, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। और इसको मैं अब अच्छे से मिलाते हुए पका लूँगी। और फ्रेंड्स, इसमें हमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से पाँच से छः मिनट में हमारा ये चाशनी बन जाएगी। और चाशनी में उबाल आ गया था तो मैंने इसमें इलायची कूट के ऐड कर दी फ्लेवर के लिए। और बस अब ये दो मिनट में बिल्कुल तैयार होने वाला है फ्रेंड्स।
और ये देखिए हमारी चाशनी उबल गई बिल्कुल। और ये मैंने देखा तो चिपचिपा हो चुका है, बस ये चिपचिपा हो जाए तब हम गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद चाशनी को ढक के रख देंगे। तो यहाँ पे चाशनी बन गई, मैंने इसको ढक के रख दिया। अब हम अपना gulab jamun फ्राई कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में रिफाइन ऑयल ले लिया है और ये बिल्कुल हल्का सा गर्म है ऑयल, बहुत ज़्यादा हीट नहीं है, ना मीडियम फ्लेम ना हाई फ्लेम, एकदम लो फ्लेम पे मैं इसमें कुछ अपने gulab jamun डाल के और एकदम लो फ्लेम पे सात से आठ मिनट मैं इसको अलट पलट के पकाऊंगी। और देखिए जैसे जैसे ये पक रहा है थोड़ा थोड़ा फूल गया मेरा gulab jamun और ये बहुत सॉफ्ट होता है। तो इसको हैंडल करने के लिए मैं इसमें करछी नहीं डाल रही हूँ फ्रेंड्स, मैं इसको चम्मच से अलट पलट के और पका लेती हूँ। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सात से आठ मिनट में मेरे ये सारे gulab jamun बनके बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो मैं अब इनको एक बर्तन में निकाल लूँगी और फिर मैं इसको चाशनी में डाल दूँगी। और यहाँ पे मेरी चाशनी गर्म है क्योंकि मैंने अभी-अभी बनाई है और ढक के रखा हुआ था, तो ये गर्म ही है, एकदम खौलती हुई नहीं है, मीडियम गर्म है। और इसमें मैं इस अपने gulab jamun डुबा देती हूँ और इसी प्रोसेस से मैं अपने सारे गुलाब जामुनों को फ्राई करके चाशनी में ऐड कर दूँगी। मैंने अपने सारे gulab jamun को चाशनी में डुबा के रख और यहाँ पे सारे gulab jamun एक घंटे तक सोख हो चुके थे। अब मैं इनको एक बर्तन में निकाल लेती हूँ फ्रेंड्स, और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसे बन के तैयार हुए हैं। और दोस्तों दिवाली पर आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए ये मेरे gulab jamun सॉफ्ट सॉफ्ट से एकदम बन के तैयार हुए हैं। ये देखिए ये जो सरप्राइज़ है ये अंदर है, ये देखिए अंदर से ये ग्रीन है, तो किसी को भी आप खिलाएंगे तो वो भी सोचेगा कि आपने ये कैसे बनाया। तो ये रेसिपी आप ज़रूर दिवाली पे ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye and happy Diwali to all of you.